Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. So आज के इस लेक्चर में हम Awadhesh Pratap Singh University के PhD Entrance Examination के लिए हम Research Methodology पर कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आज के इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। तो काफी इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। मैं आपको बता दूं कि आपके जो Research Methodology के एमसीक्यूज है, आज के इस सेशन में मैंने वो एमसीक्यूज आपके साथ डिस्कस करा है जो जनरली आपके PhD Entrance Examination में पूछे ही जाते हैं। सो मैं आपको बता दूं कि आपको पता होना चाहिए Awadhesh Pratap Singh University का जो पहले PhD Entrance Examination आपका कंडक्ट हुआ था, ये आपकी जो डेट थी तब 22 ऑफ जुलाई 2022 आपकी PhD Entrance Examination की डेट थी, लेकिन अब उस डेट को चेंज कर दिया गया है। अब आपका जो एग्जामिनेशन होने वाला है ये आपका 26 ऑफ अगस्त को कंडक्ट करवाया जाएगा। सो 26 ऑफ अगस्त 2022 को आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। तो आपके पास more than a month remaining है। उस इस मोर देन अ मंथ यानी एक महीने से भी ज्यादा आपके पास टाइम बचा हुआ है, आपको जल्द से जल्द प्रिपरेशंस को स्टार्ट करना है। सो मैं आपको बता दूं शॉर्ट में कि आपको किस तरीके से सारे चीजों को फॉलो करना है, और आगे मैं आपको बता दूं, आगे वीडियो में भी मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपका स्केड्यूल जो जिस तरीके से चेंज हुआ है उस नोटिफिकेशन का भी मैंने स्क्रीनशॉट आपको आगे बता रखा है इसी वीडियो में, ठीक है। तो अब मैं नेक्स्ट आपको बता दूं, आपका जो PhD Entrance Examination है उसमें आपको टोटल 100 एमसीक्यूज पूछा जाता है, ठीक है। 100 एमसीक्यूज को उन्होंने 50-50 एमसीक्यूज में कन्वर्ट करा है, ठीक है। अब ये जो फर्स्ट आपको जो 50 एमसीक्यूज पूछा जाता है ये आपको Research Methodology पर पूछा जाता है, और रिमेनिंग 50 एमसीक्यूज जो है ये आपको आपके सब्जेक्ट से स्पेसिफिक पूछा जाता है। अब इसके लिए जो सिलेबस है Research Methodology का, तो अपना जर्नल सिलेबस है जो मैं आपको पढ़ाते रहती हूँ, जैसे meaning of research, characteristics of research, steps of research, ये होता है आपके Research Methodology का सिलेबस। और आपकी जो Official Website पर जो सिलेबस उन्होंने डिस्कस करा है वो वाली लिंक मैंने आपके साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रखी है, जिससे कि आप डायरेक्टली इस लिंक पर जाकर आपके सिलेबस को फॉलो कर सको। अब जैसे कि आपको पता है हंड्रेड एमसीक्यूज पूछा जाता है जिसको फिफ्टी फिफ्टी में डिवाइड कर रखा है, यानी अगर आप फिफ्टी एमसीक्यूज भी एग्जामिनेशन में मार्क कर कर आओगे तो आप इजीली करेक्ट मार्क कर कराना है आपको, तो इजीली आप इस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करोगे, क्योंकि आपको 50% जो मार्क्स है ये क्वालिफाइंग मार्क्स है, यानी 50 एमसीक्यूज आपको एग्जाम में करेक्ट मार्क कर कराना है। तो मैं आपको बता दूं Research Methodology पर हमको कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, video lectures, notes, mock test और 1500 प्लस रिवीजन एमसीक्यूज पीडीएफ। तो इस तरीके से हम आपको सारा कंटेंट एक ही जगह पर प्रोवाइड कर रहे हैं। याद रखिएगा आपको दोनों लैंग्वेज में हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं Research Methodology का, Hindi as well as in English. और ये हमारे कंटेंट से हम गारंटी देते हैं कि 100% जो क्वेश्चन एग्जामिनेशन में हमारे इसी आपको कंटेंट से पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ हम आपको कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आपको ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, जल्द से जल्द कोर्स को परचेस करना है। परचेस करने के लिए स्क्रीन पर ये जो नंबर आपको नजर आ रहा है, इस नंबर पर आपको whatsapp के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो, जो कि है ग्लोबल ऑनलाइन ऐप, जिसकी मैंने लिंक आपके साथ नीचे कॉमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर कर रखी है। So that's it and let's begin with the video.
तो एक बार ये एमसीक्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको अच्छे तरीके से हमारे कंटेंट जो हम आपको प्रोवाइड करते हैं, जो स्टडी मटेरियल हम आपको प्रोवाइड करते हैं, उसके बारे में एक बार मैं आपको फटाक से बता दूं कि हमारे इस कोर्स में हम आपको video lectures, mock test, notes provide करते हैं और 1500 प्लस एमसीक्यूज रिवीजन पीडीएफ, ये सारा जो कंटेंट आप देख रहे हो स्क्रीन पर, ये आपको एक ही जगह मिलेगा। कई स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इंटरनेट से स्टडी मटेरियल रिफर करते हैं। सो इंटरनेट पे जो लैंग्वेज यूज करी जाती है, बहुत डिफिकल्ट लैंग्वेज यूज करी जाती है, जिससे कि आपको समझ नहीं आता है क्या लिखा हुआ है, किस तरीके से ये जो कंटेंट है आपको किस तरीके से रीड करना है, कितना कंटेंट आपको फॉलो करना है, क्योंकि हम हमारे कोर्स में आपको बताते हैं आपको कितना स्टडी मटेरियल यूज करना है। बहुत ज्यादा भी नहीं आपको पढ़ना है, बहुत कम भी नहीं, आपको जितना सफिशिएंट है आपके स्टडी के लिए उतना आपको पढ़ना है। सो, हमारे कोर्स में हम आपको गाइड करते रहते हैं कि किस तरीके से आपको किस टॉपिक पर ज्यादा फोकस रहना है, कहाँ से ज्यादा क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं, ये सारी चीजें हमारे कोर्स में हम आपको बताते हैं। सो, हमारा ये जो कोर्स है, हम आपको गारंटी के साथ कहते हैं कि हमारे इसी कोर्स से आपको एग्जाम में थर्टी से थर्टी फाइव क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाएंगे। तो जल्द से जल्द आपको कोर्स को परचेस करना है। परचेस करने के लिए स्क्रीन पर ये जो नंबर नजर आ रहा है, इस पर whatsapp के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है। याद रखिएगा, नॉर्मल कॉल्स नंबर पर नहीं लगेगा और आप हमारे इस ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो ऐप को एक्सेस करने के लिंक मैंने आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है। So that's it and let's begin with the MCQs. जैसे कि एमसीक्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको जल्दी से एक बार बता दूं, ये आपका रिवाइज स्केड्यूल है, यानी आपका स्केड्यूल जो है एपीएस यानी Awadhesh Pratap Singh University का जो भी आपको पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन है उसका स्केड्यूल इन्होंने चेंज कर दिया है। और ये जो आपकी नोटिफिकेशन आई थी उसका यहाँ पर मैंने स्क्रीनशॉट लेकर रख लिया है, तो आप भी इस नोटिफिकेशन का स्क्रीन स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हो। नोटिफिकेशन जो आपका आया है रिसेंटली, उसके लिंक मैंने आपके साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर कर रखी है। तो यहाँ पर आपको देखना है, जैसे एप्लीकेशंस वगैरह की डेट इन्होंने ओपन कर रखी थी लेकिन अब इन्होंने क्लोज कर दिया है। और आपकी जो हार्ड कॉपी है, आपकी जो हार्ड कॉपी होगी रिसीव की, ये आपको इस एड्रेस पर, जैसे जैसे कि आप देख रहे हो, इसी university के एड्रेस पर आपको सबमिट करना है, जो कि है इसकी डेट इन्होंने प्रोवाइड कर रखी है twenty fifth of July twenty twenty two. ठीक है, नेक्स्ट जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, आपका जो डॉक्टरल एंट्रेंस टेस्ट है APS University का, ये आपका ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अगस्त 2022 को कंडक्ट करवाया जा रहा है। यहाँ पर इन्होंने टाइम भी आपके साथ शेयर कर रखा है, which is 11 AM to 1 PM। ठीक है, यानी सुबह 11 बजे से दोपहर 1 बजे के बीच में आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। सो ये नोटिस रही आपकी, जो कि फिर से इन्होंने चेंज करा था, तो इस नोटिफिकेशन का मैंने स्क्रीनशॉट आपके साथ शेयर कर रखा है, तो आपको अच्छी तरीके से डेट वगैरह याद रखना है। So that's it and let's begin with the video.
पहला प्रश्न, शोध की गहराई का अंदाजा किस चीज से लगाया जा सकता है? First question, the depth of research can be done by. इस प्रश्न में हमें फाइंड आउट करना है कि किसी भी शोध की गहराई का अंदाजा हम किस चीज से लगा सकते हैं। सो हम इस क्वेश्चन को एक एक कर कर हर विकल्प के थ्रू सॉल्व करेंगे। जैसे कि यहाँ पर आपको विकल्प ए गिवन है, शोध कार्य का शीर्षक। तो विकल्प ए में आपको बताया गया है कि किसी भी शोध की गहराई का अंदाजा उस शोध के कार्य के शीर्षक से लगाया जा सकता है। शीर्षक का मतलब होता है आपका टाइटल। सो, आप किसी भी शोध की गहराई का अंदाजा उसके शीर्षक से नहीं लगा सकते। जैसे मान लीजिए आपकी जो शोध है उसका शीर्षक है आपका कोविड नाइनटीन डिसीज, कोविड नाइनटीन वायरस। सो आप सिर्फ आपके जो शीर्षक है उससे आप अंदाजा नहीं लगा सकते हो कि आपकी शोध की क्या कितनी गहराई है, उसका अंदाजा आप नहीं लगा सकते हो। सो यहाँ पर आपका जो विकल्प ए है ये गलत हो जाएगा। देन हम ऑप्शन सी देखते हैं, विकल्प सी देखेंगे हम, अनुसंधान का कुल खर्च, मतलब आपके शोध में कुल कितना खर्च हुआ है, कुल कितना पैसा खर्च हुआ है, उससे आप अगर किसी शोध की गहराई का अंदाजा लगा सकते हो क्या? जैसे आ, कुछ कुछ शोध में ज्यादा पैसा खर्च हो जाता है, कुछ कुछ शोध में कम पैसा खर्च हो जाता है, उससे आप ये नहीं कर सकते हो और उससे आप ये नहीं कह सकते हो कि वो रिसर्च बहुत अच्छी है, उसके आप उसकी गहराई का अंदाजा भी उसके खर्च से नहीं लगा सकते हो। तो यहाँ पर आपका विकल्प सी भी गलत हो जाएगा। देन विकल्प डी आपको गिवन है शोध की अवधि। अवधि का मतलब होता है ड्यूरेशन। अब कुछ कुछ जो शोध होती है उसमें कम टाइम स्पेंड होता है, कम आपका समय लगता है, और कुछ कुछ रिसर्च जो होती है, कुछ कुछ शोध जो होती है उसमें आपका जो समय है वो ज्यादा लग जाता है, उससे भी आप किसी भी शोध की गहराई का अंदाजा नहीं लगा सकते हो। सो यहाँ पर अभी आपका ऑप्शन डी जो है ये इनकरेक्ट हो जाएगा, विकल्प डी भी आपका रॉन्ग हो जाएगा। देन हम ऑप्शन बी देखेंगे, आपका विकल्प बी देखेंगे, शोध का उद्देश्य। सो आप किसी भी शोध की गहराई का अंदाजा आप उस शोध की उद्देश्य, उस शोध का क्या उद्देश्य है, मतलब क्या ऑब्जेक्टिव है, उससे लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आप जो आपको विकल्प बी है ये सही हो जाएगा। शोध का उद्देश्य, अब जैसे आप कोई शोध कर रहे हो, आप किसी भी टॉपिक पर, आप किसी भी शीर्षक पर आप रिसर्च कर रहे हो, देन उससे जो आपको नतीजा मिल रहा है, उससे जो आपका रिजल्ट आ रहा है, तो उससे आपका जो रिजल्ट आएगा क्या वो आपकी जो सोसाइटी है, आपकी जो आ, आपकी सोसाइटी के लिए क्या उसके रिजल्ट बेनिफिशियल है, क्या लोगों के लिए वो बेनिफिशियल साबित होगा, उसके थ्रू आप बता सकते हो कि आपकी जो शोध की गहराई का अंदाजा लगा सकते हैं, आप बता सकते हो कि वो रिसर्च कितनी अच्छी है, उस, उस रिसर्च की डेप्थ क्या है। सो यस, आप किसी भी शोध की गहराई का अंदाजा उसके शोध के उद्देश्य, उसके ऑब्जेक्टिव से लगा सकते हो। सो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B, objective of the research, और विकल्प बी शोध का उद्देश्य। अगला प्रश्न, संभवतः नमूनाकरण को अन्यथा क्या कहा जाता है? Probability sampling is otherwise called. इस प्रश्न में हमें ये पता लगाना है, ये फाइंड आउट करना है कि संभवतः नमूनाकरण जिसे हम प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग कहते हैं उसे हम और किस नाम से जानते हैं और उसे अन्यथा क्या कहा जाता है, हमें ये पता लगाना है। सो अगेन हम एक एक कर कर हर विकल्प को देखेंगे, सॉल्व करेंगे, उसके थ्रू हम इस क्वेश्चन को, इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। जैसे आपको याद रखना है कि नमूनाकरण नमूनाकरण के दो प्रकार होते हैं। एक होता है आपका प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग जिसे हम संभवतः नमूनाकरण कहते हैं। एक होता है आपका नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग जिसे हम गैर संभवतः नमूनाकरण कहते हैं। अब प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग में जो रिसर्चर है वो किस तरीके से अपने पॉपुलेशन में से मेंबर्स को सेलेक्ट करते हैं, अपने आबादी में से सदस्य को किस तरीके से चुन लेता है कि रैंडमली, रैंडमली मतलब यहाँ पर प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग में संभवतः नमूनाकरण में जो रिसर्चर है वो अपने अंदाज को, अपने जो अंदाज होती है, अपनी जो सुविधा होती है उसको आगे रखकर जो आपकी आबादी में से सदस्य को सेलेक्ट नहीं करते बल्कि रैंडमली सेलेक्ट करते हैं। और नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग जिसे हम गैर संभवतः नमूनाकरण कहते हैं, इसमें जो रिसर्चर होते हैं वो अपनी जो पॉपुलेशन होती है, अपनी जो आबादी होती है उसमें से जो कुछ सदस्य को चुनते हैं वो अपने अंदाजे के हिसाब से, अपनी सुविधा के मुताबिक पॉपुलेशन में से मतलब आबादी में से सदस्य को चुन लेते हैं। तो इस तरीके से रिसर्चर नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग मतलब गैर संभवतः नमूनाकरण में से नमूनाकरण में अपने आबादी में से कुछ सदस्य को चुन लेते हैं जो कि उनका नमूनाकरण बन जाते हैं। अब इस प्रश्न में हमें ये पता लगाना है कि प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग जिसे हम संभवतः नमूनाकरण कहते हैं उसको हम अन्यथा और क्या नाम से जानते हैं और क्या नाम से जाना जाता है। तो याद रखिएगा आपका जो प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग है उसे हम रैंडम सैम्पलिंग कहते हैं, मतलब यादृच्छिक नमूनाकरण कहते हैं। सो यहाँ पर आपका जो विकल्प ए है ये करेक्ट हो जाएगा और विकल्प बी जो है आपका वो हो जाता है आपका गैर यादृच्छिक नमूनाकरण जिसे हम नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग भी कहते हैं, जिसे हम गैर संभवतः नमूनाकरण भी कहते हैं। सो याद रखिएगा आपके एग्जाम में ऐसा भी प्रश्न आ सकता है, non probability sampling is otherwise called, गैर संभवतः नमूनाकरण को अन्यथा हम क्या कहा, क्या कहते हैं और क्या कहा जाता है। सो नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग गैर संभवतः नमूनाकरण को अन्यथा गैर यादृच्छिक नमूनाकरण कहते हैं और प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग यानी संभवतः नमूनाकरण को हम यादृच्छिक नमूनाकरण कहते हैं। सो यहाँ पर आपका जो विकल्प ए है ये सही हो जाएगा। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए रैंडम सैम्पलिंग ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न।
डेटे को नोट्स, रिकॉर्डिंग और वीडियो टेप के रूप में दर्शाया गया है। Data represented in the form of notes, recordings and video tapes in. इस प्रश्न में हमें ये फाइंड आउट करना है, ये पता लगाना है कि डेटे को नोट्स, रिकॉर्डिंग और वीडियो टेप के रूप में दर्शाया गया है तो वो कौन सी रिसर्च का, कौन सी अनुसंधान का एग्जाम्पल होगा। अब आपको याद रखना है, आपके जो दो रिसर्च मेनली जो होती है, जैसे क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव, मतलब गुणात्मक एंड मात्रात्मक। सो गुणात्मक अनुसंधान में आपके पास जो भी डेटा होगा वो नोट्स, रिकॉर्डिंग और वीडियो टेप के रूप में होगा। सो यहाँ पर आपका विकल्प ए करेक्ट हो जाएगा। देन विकल्प बी मतलब ऑप्शन बी आपको गिवन है मात्रात्मक अनुसंधान। मात्रात्मक अनुसंधान जिसे आपको नाम देखकर ही इसका अर्थ पता, पता लग रहा होगा। मात्रात्मक जिसे हम क्वांटिटेटिव कहते हैं, जो नंबर्स को दर्शाता है। सो मात्रात्मक अनुसंधान में हमारे पास जो भी डेटा होता है ये नंबर्स के रूप में होता है। सो मात्रात्मक अनुसंधान में हमारे पास जो डेटा होगा वो नंबर्स के रूप में होगा, जैसे किसी की उम्र, किसी के हाइट, किसी की ऊंचाई, किसी का वजन। सो ये आपका मात्रात्मक अनुसंधान के एग्जाम्पल्स हो गए। सो यहाँ पर जो आपका विकल्प बी है ये गलत हो जाएगा। देन विकल्प सी आपको गिवन है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, जिसे हम प्रायोगिक अनुसंधान कहते हैं। सो प्रायोगिक अनुसंधान ऐसी अनुसंधान होती है जिसमें बेसिकली आपके पास जो डेटा होता है, इसमें भी आपके पास जो डेटा होगा वो नंबर के रूप में होता है। और एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में और प्रायोगिक अनुसंधान में आप मेनली आप जो वेरिएबल्स होते हैं, जो चर होते हैं, उनके बीच में कैसा संबंध है उसको पता लगाते हो, मतलब कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप आप फाइंड आउट करते हो। सो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च मतलब प्रायोगिक अनुसंधान में भी आपके पास जो डेटा होता है ये नंबर्स के रूप में होता है। सो, यहाँ पर आपका जो ऑप्शन सी, जो विकल्प सी है, ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा। सो, आपके पास ऐसा डेटा जो नोट्स, रिकॉर्डिंग और वीडियो टेप के रूप में दर्शाया गया है, तो ये आपका गुणात्मक अनुसंधान में एग्जाम्पल होगा, मतलब क्वालिटेटिव रिसर्च का एग्जाम्पल होगा। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, करेक्ट विकल्प हो जाएगा, वो है आपका ऑप्शन ए और विकल्प ए। अगला प्रश्न, सत्य होने की स्थिति में नगण्य परिकल्पना की अस्वीकृति क्या कहलाती है? Rejection of null hypothesis when it is true is called.
इस प्रश्न में हमें फाइंड आउट करना है, ये पता लगाना है कि आपकी जो नल हाइपोथेसिस है, अगर आपकी नल हाइपोथेसिस मतलब नगण्य परिकल्पना आपकी सत्य है, नगण्य परिकल्पना मतलब नल हाइपोथेसिस आपकी ट्रू है, ट्रू होने पर भी, सत्य होने पर भी आपने इसको रिजेक्ट कर लिया, मतलब आपने इसको अस्वीकार कर लिया, देन उस केस में ये आपकी कौन सी त्रुटि होगी या आपके कौन से टाइप का एरर होगा, हमें ये फाइंड आउट करना है। अब जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि हाइपोथेसिस क्या होती है, मतलब परिकल्पना क्या होता है। हाइपोथेसिस एक टेंटेटिव स्टेटमेंट होता है जो आपके शोधकर्ता के अंदाजे और अनुमान पर आधारित होता है। आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हाइपोथेसिस मतलब परिकल्पना, जिसे हम परिकल्पना भी कहते हैं, ये एक टेंटेटिव स्टेटमेंट होता है जो शोधकर्ता के अंदाजे और अनुमान पर बेस्ड होता है और इसी को शोधकर्ता अपनी रिसर्च में टेस्ट करते हैं। अब जो हाइपोथेसिस है उसे टेस्ट करने में रिसर्चर से गलती होती है, उसी को हम कहते हैं एरर्स और त्रुटि। अब रिसर्च में दो टाइप की त्रुटि होती है, एक होती है आपकी टाइप वन एरर, एक होता है टाइप टू एरर। टाइप वन त्रुटि और टाइप टू त्रुटि। सो ये आपको याद रखना है, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, इस फिगर में आपको देखना है। जैसे कि आपकी जो नल हाइपोथेसिस है, मतलब आपकी जो नगण्य परिकल्पना है, अगर ये ट्रू है मतलब ये सत्य है, सत्य होने पर भी आपने इसको अस्वीकार कर लिया, आपने इसको रिजेक्ट कर लिया, सो ये हो जाती है आपकी टाइप वन एरर और टाइप वन त्रुटि। अगर आपकी जो नल हाइपोथेसिस है मतलब जो नगण्य परिकल्पना है, ये फॉल्स है, मतलब ये गलत है, गलत होने पर भी आपने इसको एक्सेप्ट कर लिया, मतलब आपने इसको स्वीकार कर लिया, देन ये हो जाती है आपकी टाइप टू एरर और टाइप टू त्रुटि। और इस प्रश्न में हमें पूछ रहा है कि आपकी जो टाइप, जो आपकी नगण्य परिकल्पना है, जो आपकी नल हाइपोथेसिस है, वो ट्रू है, मतलब वो सत्य है, सत्य होने पर भी आपने उसको अस्वीकार कर लिया, तो वो कौन सी एरर कहलाएगी, वो कौन सी त्रुटि कहलाएगी आपकी टाइप वन त्रुटि। ओके, आपने क्या कर लिया, आपकी जो नल हाइपोथेसिस थे, आपकी नगण्य परिकल्पना है, वो सत्य है और फिर आपने इसको रिजेक्ट कर लिया, आपने इसको अस्वीकार कर लिया, सो वो हो जाती है आपकी टाइप वन एरर और टाइप वन त्रुटि। और जब आपकी नल हाइपोथेसिस फॉल्स होगी फिर भी आपने उसको, मतलब आपकी नल हाइपोथेसिस गलत होगी फिर भी आप उसको स्वीकार कर लेते हो, तो वो हो जाती है आपकी टाइप टू एरर। सो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा विकल्प बी जो कि है टाइप वन त्रुटि। अब आपको सैम्पलिंग एरर, तीदृश त्रुटि और स्टैंडर्ड एरर मतलब ना, नामक त्रुटि। सो ये जो सैम्पलिंग से रिलेटेड है ये टर्म, ये जो टर्म्स है आपकी सैम्पलिंग से रिलेटेड है। जब मैं आपको वो कॉन्सेप्ट समझाऊंगी तब हम ये सारे टर्म्स देखेंगे। तो आपको अभी कंफ्यूज नहीं होना है, आपको इस प्रश्न में बस इतना ही याद रखना है type one error and type two error, type one त्रुटि और टाइप टू त्रुटि क्या होती है। सो, इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा option B type one error और टाइप वन त्रुटि। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस चर को मात्रात्मक शब्दों में व्यक्त नहीं किया जा सकता है? Which of the following variables cannot be expressed in quantitative terms? इस प्रश्न में हमें ये फाइंड आउट करना है, ये पता लगाना है कि दिए गए विकल्प में से कौन सा ऐसा एक विकल्प है, कौन सा ऐसा एक वेरिएबल है, कौन सा ऐसा एक चर है जो आपके क्वांटिटेटिव टर्म को कौन और मात्रात्मक शब्दों को एक्सप्रेस नहीं कर रहा है, व्यक्त नहीं कर रहा है। अब हम वन बाय वन ये सारे विकल्प देख लेते हैं। सो, आपको पहले विकल्प देखने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि क्वांटिटेटिव टर्म क्या होता है, मतलब मात्रात्मक टर्म क्या होता है। क्वांटिटेटिव जैसा ये नाम से ही हमें इसका अर्थ पता चल रहा है, जो क्वांटिटी बताए, जो क्वांटिटी बताए और क्वांटिटेटिव टर्म्स में हमारे पास जो भी वेरिएबल्स होंगे, जो भी चर होंगे, यहाँ पर हमारे पास नंबर्स में सारा डेटा अवेलेबल होगा। आपको ये याद रखना है, नंबर्स के फॉर्म में हमारे पास सारा डेटा प्रेजेंट होगा, ओके, जो कि नंबर को दर्शाता है। अब क्वांटिटेटिव टर्म्स को कौन सा वेरिएबल, कौन सा चर एक्सप्रेस नहीं कर रहा है, हम ये वन बाय वन हर एक विकल्प देखेंगे और इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। सो ऑप्शन ए आपको गिवन है सोशो इकोनॉमिक स्टेटस, जिसे हम कहते हैं सामाजिक आर्थिक स्थिति। तो किसी की सामाजिक आर्थिक स्थिति उसके इनकम से लगाया जा सकता है। सो इनकम नंबर्स के फॉर्म में होती है, ओके, नंबर पर आधारित होती है। किसी की इनकम कुछ होगी नाइन्टी थाउजेंड, किसी की इनकम होगी नाइन्टी थाउजेंड, किसी की सेवेंटी थाउजेंड। सो यहाँ पर आपको नंबर्स के रूप में डेटा मिल रहा है। सो ये आपका क्वांटिटेटिव टर्म का एक्सप्रेस कर रहा है। ये जो आपका ऑप्शन ए, विकल्प ए जो है आपको ये क्वांटिटेटिव टर्म को एक्सप्रेस कर रहा है और दर्शा रहा है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा, विकल्प ए गलत हो जाएगा। देन विकल्प बी मैरिटल स्टेटस, जिसे हम कहते हैं वैवाहिक स्थिति। किसी की वैवाहिक स्थिति कैसे बताया जा सकता है, कैसे दर्शाया जा सकता है? मान लीजिए इंडिया है, इंडिया में आप ये कह सकते हो कि मैरिटल स्टेटस, इंडिया के लोगों का मैरिटल स्टेटस 70% मैरिड है। मतलब यहाँ पर आपके पास जो डेटा मिल रहा है आपको ये नंबर्स के फॉर्म में मिल रहा है, नंबर पर आधारित मिल रहा है, नंबर को दर्शा रहा है। सो ये भी आपका क्वांटिटेटिव टर्म को एक्सप्रेस कर रहा है, ये भी विकल्प, ये भी आपके मात्रात्मक टर्म को दर्शा रहा है। सो यहाँ पर भी आपका ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। देन विकल्प सी हम देखते हैं जो कि है न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, जिसे हम कहते हैं संख्यात्मक अभिरुचि। किसी की संख्यात्मक अभिरुचि मतलब किसी की संख्यात्मक अभिरुचि, जैसे न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड में ये हम पता लगाते हैं कि जो पर्सन है, कोई भी पर्सन है, वो मैथ्स में कितना अच्छा है, वो मैथ्स किस तरीके से वो सॉल्व कर पा रहा है। जैसे न्यूमेरिकल संख्यात्मक नंबर्स मतलब आपको जो वर्ड गिवन है उसी में आपको नंबर्स को दर्शा रहा है ये वर्ड। तो ये ऑब्वियसली आपका जो है क्वांटिटेटिव टर्म को एक्सप्रेस कर रहा है आपका विकल्प सी। तो यहाँ पर आपका विकल्प सी भी गलत हो जाएगा। देन विकल्प D professional aptitude, professional attitude जिसे हम कहते हैं पेशेवर अभिरुचि। किसी के प्रोफेशनल एटीट्यूड मतलब वो पर्सन कैसा है, ओके, वो पर्सन कैसा है, आप यहाँ पर उसकी क्वालिटी को दर्शा रहे हैं उसके। सो यहाँ पर ये क्वांटिटेटिव टर्म को एक्सप्रेस नहीं कर रहा है बल्कि ये क्वालिटेटिव टर्म को एक्सप्रेस कर रहा है। सो प्रोफेशनल एटीट्यूड ये आपके क्वांटिटेटिव टर्म को नहीं दर्शा रहा है बल्कि क्वालिटेटिव टर्म को दर्शा रहा है, इसलिए यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी प्रोफेशनल एटीट्यूड, पेशेवर अभिरुचि। एंड आज के लिए बस इतना ही, and thank you for watching this video.